सावन मेहने का आठ सात्वा संभारी है साथ ही नाग पंचीमी का दिन है एसे में सावन मेहने में काफि भीड कावरियों की बावा वत्वाधनाद्र हाम देवग्गर पहुचच चुकी है और कतारबत तरिके से सावन की सुमारी परबावकुछ विशे कर रहा है रूंक साथ네 की समभावना साथ वह है आज नाक पंचमी भी है यह बहुत महत्वकून किती है भीर अत्यदिक संख्या में है दो लाक से ज्यादा लोगों के आने की संभावना है इसको देखते वे जिला प्रसाशन डीसी सर की अधिच्छता में और डीसी सर ने स्वेम पिछले दो-तीन दिनों में संपून की चोटी चोटी जितनी भी डुटिया थी उन सब को हम लोगों ने लग करके पूर्न कर लिया है मंदिल प्रांगन का क्यूंप्लेक्स का डीसी सर के द्वारा मेरे द्वारा बार-बार ने इरिक्षन किया गया है और हमारा जो एक रोबस्ट सिस्टम बनावा है फुली जी, बिल्कुछ समभावना थी इसकी, हमारे पास पहले से ہी संकेत आ रहे थे, कल से हमारा परित्राण बस्टैंड फुल था, साथी-साथ, जो हमारे पास दुमा से काउन्टिंग के स्टें। और हम लोगो ने एडवांस में उन संकेतों को ध्यान में रक्ते हैं, क्योंकि स्वंवारी के साथ साथ नाग पंचमी है काफी भीड है ऐसे में किस तरह की प्राथमिक्ता है आपकी क्योंकि नाग पंचमी भी है अद्धिधिक संख्या में स्वधालू है तो हमारी प्राथमिक्ताओं में सबसे महत्वपूर्ण है सुरक्षित जलारपन सुरक्षि तरीके से जलारपन करा लेंगे क्या लग रहा जिस तर से भीड प्रप्यासिक भीड पहुंची लंबी कतार जो है नंदन पहार तक सवेरे देखा गया तो दो लाग से क्या लग रहा पार अज पुझा हो पाएगा बिल्कुल अनुमानित तो यही है कि दो लाग से उपर का फि लाशन की मुकमल व्यवस्ता की गई है जिससे जितने भी सुखमता पुर्वग जला भी शेख कर सके कैमरा पसंद मिने देवके साथ रंजीप कमार समाचा प्लाजेव